साथ्यों तीन चार साल के व्यापक विचार विमर्ष के बाद, लाखों सुझाओं पर लंबे मन्थन के बाद, राश्ट्रिय सिक्षानिती को स्विकृत किया गया है। आज देश भर में इसकी व्यापक चर्चा हो रही है। अलग-अलग शेत्र के लोग, अलग-अलग विचार धाराओं के लोग, अपने व्यूज दे रहे हैं, राश्ट्रिय सिक्षानिती को रिव्यू कर रहे हैं, ये एक हेल्दी डिबेट है, ये जितनी ज़्यादा होगी, उतना ही लाब देश की शिक्षा व्यवस्था को मिलेगा। ये भी खुशी की बात है, कि राश्ट्रिय सिक्षानिती आने के बाद, देश के किसी भी खेत्र से, किसी भी वर्ग से, ये बात नहीं उठी, कि इसमें किसी तरह का बायस है, या किसी एक तरफा को जुकाव है, ये एक इंडिकेटर भी है, कि लोग बर्सों से, बर्सों से चली आ रही एजुकेशन सिस्टिम में, जो बडलाव चाहते थे, वो उन्हें देखने को मिले हैं, वैसे कुछ लोगों के मन में, ये सवानाना बहुत स्वाभाविक है, कि इतना बड़ा रिफार्म, कागेज पर तो कर दिया, लेकिन इसे जमीन पर कैसे उतारा जाएगा, यानि अब सबकी निगाहें, इसके इंप्लीमेंटेशन की तरफ है, इस चैलेंज को देखते हुए, जवस्ताओं को बनाने में, जहां कहीं कुछ सुधार की आवशक्ता है, वो हमें सब को मिल करके करना है, और करना ही है, आप सभी राष्ट्रियस सिख्षानिती के इंप्लीमेंटेशन में, और उस काम में सीधे तोर पर जुड़े हैं, और इसलिए आप सब की भूमिका बहुत जादा है, बहुत एहम है, जहां तक पोलिटिकल विल की बात है, मैं पूरी तरह कबिटेड हूँ, मैं पूरी तरह आपके साथ हूँ,